इस वीडियो में आप जानेंगे excel की कुछ बहतरें tips and tricks के बारे में जो आपके काम को काफी आसान बना देगी चाहे आप office में work करते हैं चाहे आप government इस बहुत concept history आ यूजफुल टैप अगर viol देखेगा لेकिन रिखने थे पहले जडिया उप words को सब्सक्राइब करना नहीं बूलेंगे और बैल आइकन दिया गया है उसको भी आप क्लिक करेंगे ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिक्शन आपको मिल सके नमस्कार मैं भारती और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल आए शुरू करते हैं इस वीडियो में आपको में एकसर की कुछ स्पेशल बहुत ही खास टिप्स और प्रिक्स जो आपको कापी काम आएगी पुछुरू करते हैं इस वीडियों हमें वर्ड में तो बुकमार को आप्शन आपको इसे टैनल ले चाहता है तो हाइपर लिंक के साथ ही रहना है लिकिन यहां पे आपको बुकमार को आप्शन में फटा की मी भी हुआ लिक ले की में डिकान्तिक, यहां बुकमार को वर्ड ले में जाना है चरा कई चाहुत ह। या फिर आप उसके सरच करें तो पर्टिकर एक एक टेबल का हम नाम देए इसमें वुकमाइड आपches कैसे करते हैं पर खे enfrent करेंगे ऊसे प्रफिए कोई नाम देदें हैं है ये टीज स्विल टीजोटेकर लिए इसके नाम देखते हैं स opened जो कमने सब्सक्रिक कर द ऐब सिर्टो नाम यह घ्र स्विल को आपको इसकी फटैबलबन देखें पर देना है आपके उपे में ताकि हम इसी टेबल को सिर्च करेंगें। यह पर टैड कर दिया। अगर सारी टेबल अगर बनी हुई हैं तो यह उप्शन यूज़ाता है कि अधिस्देबल पर डिशिया, जो लिए पर गत्राइल ने बनी हम जेए इसे इसी टेबल को डिशिया Dit तो आपको शो कर सकते हैं और चाहे तो आप इसको डिरीट कर सकते हैं तो आपको शो कर सकते हैं तो आपको शो कर सकते हैं तो इसके लिए सारी शीट एक का साईगी तो आपको रखने उसको रखेंगे बाते सब को दिलिएगे लेकर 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 आपको चाहते हैं तो इसको दुसरे नाम से सेव दना चाहे हैं तो हम क्या करेंगे सब्सक्राइब लेकर हमने शीट उपन किये जो हमारा अलड़ी इसमें बर्ट दिया हुआ है आपा रोब किया ज्सक्राइब योथा चाहते हैं ऊसलिए दूसरे बीघवाट चाहते हैं कि हमें कोई नंबर दिये गये हैं उस नंबर के आगे हमें 9-1 एड करना है अब सीरीज में बहुत सारे नंबर हो तो आप कैसे आप 9-1 एड करेंगे एक फॉर्मूला होता है वैसे तो जो हम मैथड दो तरीके से यूज करते हैं लेकिन शॉटकट मैथड में आपको इसमें बत किया तो यहां पर हमें कॉलम कर देते हैं यहां पर कॉलम इंसर्ट होने के बाद में हम इसमें लिखते हैं अब यह 9-1 आपको इन सभी नंबर के आगे लगाना है तो जनली दे को एक छोटा ज़़गा फॉर्मूला है उस फॉर्मूले को हम यूज करके इसमें यह 9-1 एड क सब्सक्राइब, चाह competitor थे करता है, लिए चाहि सब्सक्राइब to यह जचान करें फोड़ा को यह वłemुए करोई ले हैं टों करें ल Mickey. हिस घोकर उड़ितों के अंच करने के लिए अगर हम चाहते हैं कि स्वेल सोड़ किसस mau में हम कीसी निया इस रेंज में आपको 9-1 एड़ करना है उस रेंज को आप सलेक्ट कर लें उस रेंज को सलेक्ट करने के बाद आपको हूम टैप के अंदर यहां पर आपको फॉर्मेट का ऑप्शन मिलेगा तो फॉर्मेट पर आप जैसे ऑपन करेंगे तो नीचे नीचे आपको दे रखा है सेल इस फॉर्मेट सेल पर क्लिक करेंगे यहां पर आपको जाना है कस्टम पर कस्टम पर यहां पर जनरल ऑप्शन दिया हुआ है इस जनरल को हटाना है आपको और यहां पर आपको 9-1 लिखना है और फिर पीछे 10 डिजिट यूज करने है क्योंकि 9-1 यानि मॉबाइल तो हमें 10 बार यहां पर लिखने के बाद उक्के करने है तो देखें यहां पर सभी नमबर के आगे 9-1 एड हो गया है तो आपको इस लॉंग मेथड पर जाने की जरूरत नहीं है अगर आप 9-1 एड करना चाहते हैं बहुत बड़ी रैंज के साथ तो आप इस ओप्शन को य आपको काँ तपर सेल्माष से था समया से थालने सब्चा यहां अची आपको छैटेक्ट में इस ली में थाल घड़ी आपको और नहीं हमि रूंग में और की अपको आन पर आपको काम करते हैं तो पुरी QOO कैसे वोता है तो कुमाने आपको uch कहता है सबसे पहले आप नहीं से पूरी शीन को सब्सक्राइब करोरे यहां पर आप दे रहे हुआ अंगो या आप धोरी All से सब्सक्रांद एक प्रेगा या तुम्होative पर जाका वाइब आपको अखिस्वा पुछिस मने टाइब करें, तो आपको तुमों उसके किये हैं वाइब तुम आपको टाइप करें ना टाइप करेंगा। तुम आपको टाइप वर्ड दिखाई मिझे। कुछी तो आपने ताльप किया ककि सेडे में कि अधी कि भी थे similar का पिक, किस से नी क स्वाइब में धिए तो यह सेटिंग में पता हुनहीं कि अगर एक गूहै दू हो रहा हुआ है, तो आप वह सबनाना चाहते हैं तो गड़ून के कृटर यह से हैं बीए चोटी चोटी से और किसी भी Excel के data को यानि जो सेल में जो data है उसको एक साथ कमाईप कैसे किया जा सकता है तो दो अलग-अलग sell में जैसे यह data दे रखा है अगर आपको को यह ऐसी series तयार करने हो जो series बहुत बड़ी है तो उस सीरीज को तयार करने के लिए जैसे आप इसको कमाइन करना चाहते हैं इस तरह से तो कमाइन कैसे किया जा सकता है उसके लिए एक छोड़ा सा option है जिसको हम यूज करेंगे लिए सबसे पहले हम इसको यहां से डिलेट कर देते हैं और यह हमारे पास ज बहुत बड़ी सीरीज होने की वज़े से आप इसको ऐसा कोई option नहीं है कि आप directly उसको कर पाएं तो उसके लिए हमें एक trick को यूज करना पड़ेगा जिसके तुरू आप बहुत बड़ी सीरीज भी हो तो भी आप seconds में इन दोनों के डिटा को आप कमाई एक साथ कर सकते हैं उसके बाद आपको एक end के sign को use करना है इसके बाद आपको inverted comma double inverted comma open करना है और एक space देना है यहाँ पे udah प्रफ्रोव सपीश के बाद में आपको डेश लगाना है उसके बाद अगें आपको इस पेज़ देना है क्लोज करना है उसके बाद आपको एं 17 box लगाना है और इसके बाद नक्स्ट वाला जो सीरिज है उसको ली और फिर एंटर कर देना है तो देखिए यह दोनों सीरीज के जो नंबर है दोनों सेल के जो नंबर है वो एक ही सेल में कमाई हो गए है तो इस तरह से अगर हमें बहुत बड़ी सीरीज भी रैडी करनी हो तो हम इस तरह से उन सीरीज नंबर को रैडी कर सकते है एक्सल की छोट तो अलग अलग या तो फिर ड्रैग करेंगे यहां से सीडी करना है तो आपको सारे ब्लैंक सेल में वह जो उपर वाला डेटा है वह सेम नीचे कॉपी हो जाए तो ऐसा एक्सल में एक चोटी सी बहुती सुने ट्रिक है जिसके बारे में आज आपको बताएंगे सबसे पहले जिस रेंज में आपको वह डेटा फील करना है जैसे यह पूरी रेंज हमारे पार दे रखी इस पूरी रेंज को आप सेलेक करने इस रेंज में सीडी आजाना चाहिए इस रेंज में डीवीडी आजाना चाहिए इस रेंज में पैंड्राइव आना चाहिए तो यह हमें करने के लिए उस पूरी रैंज को आप सेलेक्ट करने कीबोर्ड से खाली F5 प्रेस करेंगे F5 में आपको ये गुटू वाला option दिखेगा इसमें आपको जाना है special पे special पे आप क्लिक करेंगे यहां पे blank option दिखेगा игрGG कर देना है इसने क्या होगा blank से जो है वह सलेक्ट यानि अभ इलंसेism कर धी इससे आपकी टेबल कि टेशारी सभेट हो जाने के बाद आपको cd के नीचे यानि इस वाली सेल के नीचे वाली सेल पे आपको इक्वल्स टू करना है एक्वल्स टू करने के बाद आपको वह उपर वाला सेल यानि जो आपको उस पे नीचे कॉपी करना है वह वाला सेल आपको ले लेना है उसके बाद कुछ नहीं करना है खाली कंट्रोल एंटर प्रेस क करना है और देखो जहां जहां पे जो डेटा चाहते थे वह सारे डिटा उसमें फील हो जाते है यह एक्सल की बहुत ही सुन्दर ठृक्क है जो आप ब्लैंक सेल को सेम डेटा अगर ऊपर वाला कॉपी करना चाहते हैं तो बिना ड्रैग किए आप कैसे कर सकते हैं और ड्राइग करने से तो आपको सारी जगे पे सेम ही डेटा आएगा लेकिन आप अलग अलग डेटा बीच बीच में आपको फील करना है तो यह वाली ट्रिक आपके काफी यूसफुल हो सकते हैं यहां पर हमने एक लिस्ट बना रखी है कुछ नंबर्स ह हम चाहते हैं कि अलग-अलग फार्मुले हम use करें लेकिन हमें फार्मुला लिखना नहीं पड़े टाइट नहीं करना पड़े हम उस फार्मुले को जो हम लिस्टरि जो बार-बार हमें फार्मुले यूज आते है Persian तो वह इस पे अपने आप वर्क करें जैसे यहां पे हमने एक drop list बना रखी है जिसमें हमने कुछ जो यूटीन में ज्यादा formula यूज आते हैं वो लेकि यहां पे हमने उसकी list बना रखी है data validation से तो जैसे हम यहां पे कोई formula यूज करेंगे या formula apply करेंगे तो इन number के लिए वो useful हो तो directly इसने count कर दिये उस पूरी रेंच के लिए रेंच को अगर हम यहां से min करना चाहते तो सबसे चोटा number कौन सा है वो उसने बता दिया तो यह सब तरीका कैसे कर सकते जिसे count है तो यह अपने आप कैसे इस पूरी रेंच के लिए यूज किया जा रहा है क्योंकि हमें generally तो बहुत ही अच्छी चीज है जो आपको पसंद आएगी देखिए इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे एक सब्टोटल का एक फॉर्मूला होता है एक्सल में आपको सब्टोटल अगर आप कहीं भी टाइप करके लेंगे तो आपको सब्टोटल में कुछ फॉर्मूले दि तो सबसे पहले आपको यह ग्यारा फॉर्मूले किसी भी एक्सल शीट में आपको टाइप कर लेने हैं और उसका नंबर जो दे रखा है उसके साथ वह भी आपको यहां पर एड़ कर लेना है तो देखिए हम इसको एड़ कर लेते हैं तो देखिए यहां पर हमने वह ड्रॉ आप चाहें तो आप को पड़ि racism कर सकते आप हैं जान होगिता कर ईया है कि यहां लिया है इसका लिंक हम आपको description में दे देंगे कि data validation कैसे बनाते हैं तो आप वो उस video को देखेगा इसका video पहले बनाया हुआ है तो आप उसको ज़रूर देखेगा link हम दे देगे अगर वोड वीडियो नहीं देखा हो तो आप जबर देख लें कि list कैसे बनाई जाती है तो यहां से हमने drop list तयार की है और यही numbers यही formula हमने इसमें add कि हुए drop list में अब सबसे पहली चीज जो यह है कि हमें यहां पे किसी भी एक blank sale में आप we look up का formula आप use करेंगे यहां पे तो हमने यह look up का formula यूज किया अब we look up value जो पूछा जाता है यह जो आपने यहां पे जो formula आपने drop list से लिया है उसको select करना है उसके बाद आप से पूछा जा रहा है table array table array यानि जो आपने अलग से जो subtotal को use करते हुए जो आपने formula यूज किये है जो formula आपने लिखे हैं उनके number जो साथ में दे रखें उन दोनों column को आपको select कर लेना है उसके बाद column index number पूछा जा रहा है अभी देकि related हमको यही चाहिए यही formula चाहिए तो इनके जो column बने हुए हैं जैसे column 2 बने हुए तो आपको 2 ले लेना है comma 0 कर देना है और इसको close कर देंगे अंटर कर देंगे देखें अभी यहां पे 2 आ रहा है 2 इसलिए आ रहा है कि count का number जो है वो 2 है तो यहां पे अगर आप कोई change करेंगे तो वही number बताएगा जैसे max 4 पे है तो 4 बता रहा है इस तरह से यहां पे जो formula आप use करते हैं उसका number जो related number यहां पे दे रखा है वही यहां पे show कर रहा है अब हम यह चाहते हैं कि इसमें हमें अब यह इस पे work कैसे करेगा तो उसके लिए हमें इस range के last में आपको sub total का formula यूज़ करना है bracket open किया सबसे पहले यहां पे आपसे पूछेगा function number function number कौन सा function number यानि यह जो आपने अभी look up का formula आपने यूज़ किया है वो वाला sale आपको इसमें लेना है उसके बाद reference में आपको क्या देना है reference में आप वो चीज़ देंगे जिसके थूँ आप ये जिसके थूँ आप ये formula यूज़ करना चाहते है तो ये वाली जो हमारी list है इस list को हमें select कर लेना है ये list हमने select कर ली और इसको close करके enter कर देना है तो देखें यहाँ पर count का दे रखा है तो count कितने हैं यानि series number कितने हैं 11 है तो 11 बता रहा है अगर आप कोई range खाली कर देंगे तो यहाँ पर वो बताएगा इसके अलावा अगर हम कोई दूसा formula यूज़ करेंगे तो दूसा formula बताने लग जाएगा यानि उस range पे वही formula वर्क करेगा ये देखें min है या sum है तो इस तरह से ये excel में काफी useful हो सकता है क्योंकि हमें अलग-अलग formula उसको यूज़ नहीं करने पड़ेंगे एक ही आपने उस drop list में आपने सारे formula एड़ कर दिये है और उस table पे आप उस सारे formula एक साथ apply करके देख सकते कई वर क्या होता है कि हमारे पास कुछ data दिया गया है जिसमें नाम और sunname साथ है अगर हम इन में अलग-अलग इसको करना चाहिए जैसे नाम अलग state में हो जाए और sunname अलग state में हो जाए तो इसका हम दो तरीका आपको इस वीडियो में बताएंगे तो आए जानते हैं इसको कैसे करते हैं देखे सबसे पहले हम इस option को यूज करने के लिए आपको data tab में test to column का option मिलेगा जिसके थुरू आप नाम और sunname अलग-अलग कर सकते हैं तो देखे हम इसको पूरे area को select कर लेते हैं और test to column वाले option में जाएंगे और यहां से आपको option choose करना है delimited वाला default यह select ही रहता है आपको next करना है देखे आप इन में अगर बीच में space देना चाहते हैं semicolon लगाना चाहते हैं कॉमा लगाने तो कई सारे options दिये गए हैं हम यहां पे space चाहते हैं तो space वाला option select करेंगे देन next करेंगे और इसको finish करेंगे देखे इस तरह से नाम और sunname दोनों अलग-अलग सेल में shift हो जाता है लेकिन हम चाहते हैं कि हम नाम को आपको यहां पर replace option में जाना है replace option में find what में आपको अगर सिर्फ नाम हटाना चाहते हैं और sunname रखना चाहते हैं तो सबसे पहले नाम रखने हैं उनके sunname हटाने हैं तो again हम find and replace में जाएंगे find पर क्लिक करेंगे replace option यूज़ करेंगे अब यहां पर आपको अगर आप सिर्फ नाम चाहते हैं तो आप सबसे पहले खाली space दे देंगे और उसके बाद star का sign लगाएंगे और उसके बाद replace all कर देंगे तो यूज़ करना चाहें तो आप अपने excel में इसको यूज़ कर सकते हैं जैसे किसी भी table को आपको full screen पर देखना हो तो इसको कैसे देखा जा सकता है क्योंकि बहुत बड़ी-बड़ी tables आपके पास होती है MIS report पगरा होती है तो आपको उसको एकदम full screen पर देखना है यानि यह जो screen आपको दिखाए दे रही है इसके यह menu बार यह tab बार सारे हटाने हो और अगर आपको ribbon भी हटाना हो और इसको screen पर यानि इतने area पर भी आपको यह table दिखाई दे तो उसके लिए एक छोटा सा option है एक छोटी सी trick है जिसको आपको अपने PC में set करना है उसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे file tab में file tab में आप यहां पे लेंगे options, options के बाद में आपको यहां पे लेना है quick access toolbar, quick access toolbar के बाद में आपको choose command में आपको लेना है popular command को हटा के all commands और यहां पे आपको search करना है toggle full screen view आप T press कर देंगे तो T की series आ जाएगी इस तरह से आपको इसमें आपको toggle full screen view दिखाए दे रहा है यहां पे इसको click करेंगे और इसको add कर देंगे तो यह आपका quick access toolbar में add हो जाएगा इसको ok कर देते हैं तो देखिए यहां पे आप quick access toolbar के icons में आपको एक अलग से icon और दिख जाए दे रहा है जिसको हम कहते हैं toggle full screen view इस पे click करेंगे click करते ही देखिए आपकी screen जो है वो full screen हो इस तरह से हम किसी भी screen को अगर full screen पे चाहते हैं तो आप इस options को use कर सकते हैं आपको full screen से बाहर आना हो तो keyboard से escape प्रेस करेंगे हम full screen से वापस बाहर आजाएंगे तो कभी भी किसी भी table को आपको full screen देना है तो यह क्योंकि access toolbar toolbar में save रहता है आप इस खाले इस पे click करेंगे तो full screen हो जाए और keyboard से escape करने पे हम full screen से बाहर आजाएंगे एक चोटी सी tricks जो बहुत ही useful है किसी भी excel में बनी हुई table से blank row को एक साथ delete करना हो जनरली कई बार हमारे पास बहुत बड़ी table है और बीच बीच में आपको blank भी दिखाई देते हैं तो उसको हम एक साथ अगर delete करना चाहें तो ऐसा कौन सा option है कि ह हम एक साथ delete कर सकते हैं क्योंकि या तो फिर एक एक आप जैसी टेबल बनी हुई एक करके आप delete करेंगे जैसे यहां पर यह एक बना हुआ है row अगर हम इसको delete करना चाहते हैं तो delete option में जाके यहां से delete row करेंगे तो यह row delete होता है लेकिन एक एक तरीके से हम कर सकते हैं ऐसा क हम एक formula यहां पर use करते हैं वह है counter वाला formula यूज करके इसको हम series number चेक कर लेते हैं यह series आपको बता देगा यह हमने cell को select किया enter कर दिया अब total जो है वह series 7 है अब हम इसको drag करेंगे तो बाकी cell में भी आपको बता देगा कि कितने total जो है वह sale में number दिये हुए हैं तो यहां प number series 7 यहां पर 7 है लेकिन अगर हम किसी एक पूरी रो को count करते हैं तो यहां पर 0 बता रहा है क्योंकि इसमें कुछ count नहीं किया क्योंकि यहां पर 0 है सारे blank cell है इसलिए इसने यहां पर 0 बताया है अब हम सबको एक साथ डिलीट करना चाहें तो डिलीट करने के लिए हम सबसे पहले यहां पर फिल्टर लगाएंगे तो फिल्टर लगाने के लिए आप home tap के अंदर ही यहां पर आपको मिलेगा shorten filter का option यहां से हम लगा देंगे filter यहां पर फिल्टर लगा दिया अब हमें blank cell को filter करना है तो blank cell वाले सेल में जाके यहां पर फिल्टर लगा देंगे हम select all खटा देंगे और जिरो जहां जहां पर दे रखा है उसको हम select कर लेंगे okay कर देंगे तो देखिए सारे blank cell आपके सामने आगे यानि सारे rows आपके सामन जाएंगे और इसी filter को वापस हम select all कर देते हैं okay कर देते हैं तो देखिए आपकी table में जितने भी row जो से blank वो सारे delete हो जुके हैं लेकिन अगर कोई blank cell है तो वो cell delete नहीं हुआ है बाकी पूरी row जो थी वो delete हो जोगी तो देखिए blank row को delete करने का एक और simple सा method और है वो भी जहां से आपको blanks row जो है वो delete करना है उसके बाद हम fine and replace वाले option में जाएंगे और यहां पर देंगे हम go to का option यहां पर आपको जाना है special पर special पर देखिए यहां पर blank पर option दिया गया है इस blank को आप select कर लिजिए और okay कर दिए इससे कि आपको पूरी टेबल में blank cell जो है वो जिते भी blank row है वो सारे एक साथ select हो जागा है अब चाहे तो आप इसको mouse का right click प्रेस करके delete option में जाके इसको delete कर दें delete row के option में या फिर आप home tab में ही delete option दिया गया है यहां से आप कर लें delete row तो यह सारी जो है वो डिलीट हो जाती है और इस तरह से आपके उस table में जित्ती भी blank row जो दी गई थी वो एक साथ delete हो सकती है दोनों ही method है आप किसी भी method को use कर सकते एक साथ table में अगर हमें row delete करना हो तो यह trick आपके जरूर क में आपके जगा में आपके जगे बामाईगी